हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को मेरा नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। और आज मैं एक मोटिवेशन स्टोरी लेकर के आई हूँ। और अगर आपको स्टोरी पसंद आती है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आज की जो स्टोरी ये है वो ये है कि हम सफल तो होना चाहते हैं लेकिन मेहनत नहीं करना चाहते। तो अगर हम मेहनत ही नहीं करेंगे तो हम सफल कैसे हो जाएंगे, ठीक है। तो आज की जो स्टोरी है उसको आप ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। तो स्टोरी ये है कि आज के डेट में सभी चाहते हैं कि हम अच्छे से सक्सेस हो जाएं और सक्सेस होने के लिए काफ़ी लोग मेहनत भी करते हैं, लेकिन क्या करते हैं, मेहनत करते करते उनको क्या लगता है, अरे हम लोग सफल होंगे भी या नहीं होंगे। तो उनको क्या होता है, वो कठिनाई, उनको परेशानी होने लगती है उस मेहनत करने से, और वो क्या होता है, सक्सेस नहीं हो पाते। और सक्सेस नहीं होने के कारण वो क्या करते हैं, फिर किस्मत को कोसते हैं कि अरे हमारी तो किस्मत में ही नहीं था ये सब। तो हमें क्या करना है, किस्मत को नहीं कोसना है, मेहनत करनी है, ठीक है। आप सभी ने नदी को तो देखा होगा, ठीक है। नदी क्या करती है, जहाँ से वो बहना शुरू करती है उस जगह से जब वो बहती है तो उसका क्या होता है, बहना जहाँ से वो शुरू कर रही है वहाँ से वो बहुत तेज़ी से बहती है, ठीक है। उसका सिर्फ एक क्या है, एक लक्ष्य है कि मुझे कहाँ पर जा कर के रुकना है, सागर में, ठीक है। और जब नदी बहती है तो उसको क्या है, रास्तों में बहुत सारी मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। अब ये तो है नहीं कि वो सीधी बहती जा रही है और सीधे सागर में जाकर के मिल जाएगी। रास्ते में उसको बहुत सारी परेशानियों का सामना करना पड़ता है, तब कहीं जा कर के वो किसमें मिल जाती है, सागर में मिल जाती है, ठीक है। तो आपने देखा होगा कि वो क्या करती है, अपने लक्ष्य को हासिल कर लेती है। फ्रेंड्स, अगर नदी बीच में ही अगर बहना छोड़ दे वो तो क्या होगा, उसका पानी रुक जाएगा। और पानी जब रुक जाएगा तो दो तीन दिन के बाद वो सड़ पानी ख़राब हो जाएगा, सूख जाएगा, ठीक है। वो सूख जाएगा तो क्या होता है, फिर तो उस पता ही नहीं हमें कि पानी है भी या नहीं है नदी में, ठीक है। और ऐसा ही हमारी ज़िंदगी में होता है, अगर हमें सफलता हासिल करनी है तो हमें उसके लिए क्या करना है, निरंतर प्रयास करना होगा। जो हम बनना चाहते हैं उसके लिए हमें मेहनत करनी होगी, ठीक है। मान लीजिए मुझे आईएएस ऑफिसर बनना है, ठीक है। अब मैंने सोचा, मैंने फॉर्म भी भर दिया कि चलो आईएएस का एग्ज़ाम होने वाला है, हम फॉर्म वॉर्म भर देते हैं, ठीक है। तो अब मैं पढ़ाई तो बिल्कुल ही नहीं करूँगी उसके लिए, मतलब मैंने देखा ही नहीं है कि हाँ, और एग्ज़ाम वाले दिन मैं एग्ज़ाम देने चली जाती हूँ। तो मैं सफल होंगी या वो सफल होंगे जो रात को बारह बारह तेरह तेरह घंटे पढ़ाई कर रहे हैं, वो सफल होंगे, क्योंकि मुझे तो पता ही नहीं एग्ज़ाम में क्या आएगा क्या नहीं है। और उन्होंने तो रात दिन पढ़ाई की है तो वो सफल होंगे, क्योंकि उन्होंने क्या किया है, अपने लक्ष्य को हासिल करने के लिए मेहनत की है।
ठीक है? तो कई लोग क्या करते हैं, अपने लक्ष्य तक पहुँचना तो चाहते हैं, लेकिन वो बीच में ही कहीं रुक जाते हैं। क्यों रुक जाते हैं? क्योंकि वो मेहनत ही नहीं करना चाहते और अगर मेहनत करना चाहते भी हैं तो उनको क्या होता है, सोचते हैं, अरे हमें सक्सेस मिलेगी या नहीं मिलेगी। तो वो उन सब चीज़ों के कारण अपनी मेहनत छोड़ देते हैं और क्या होते हैं, सक्सेस नहीं हो पाते हैं। और फिर किसको दोष देते हैं थोड़े दिन के बाद? अपनी किस्मत को। अरे हमारी तो किस्मत में ही नहीं था ये सब, इसलिए हम सक्सेस नहीं हुए। तो ऐसा नहीं करना है। ये समय है, ये समय हमारे पास रुकता नहीं है, ठीक है? जो आज है हमारे पास वो कल नहीं होगा, ठीक है? आज हमारे पास ये समय है तो ये समय हमें कल नहीं मिलने वाला है। तो हमें क्या करना है? सफलता के लिए मेहनत करनी है और अपने समय का सदुपयोग करना है। और सफलता हम तभी हासिल करेंगे जब हम मेहनत कंटिन्यू करते रहेंगे, ठीक है? और जब आप कंटिन्यू मेहनत करेंगे और जिस दिन आप सफल हो जाओगे, आपको उस दिन इतनी अच्छी फीलिंग्स आएगी ना कि हम लोग, अरे वाह, हमारी मेहनत काम आ गई। तो मेहनत करने से डरना नहीं है, मेहनत करनी है और सफलता को हासिल करना है, ठीक है फ्रेंड्स? अगर आपको स्टोरी पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट स्टोरी में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।